नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, बिहार में शिक्षा विभाग इन दिनों पूरी तरह से सुर्खियों में छाया हुआ है। जिस तरह से शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के फरमानों का सिलसिला जारी है, उसे लेकर शिक्षकों के बीच पूरी तरह से हड़कंप मचा हुआ है। इस बीच एक और लेटर जारी कर दिया गया है। जी हां दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि इस बार लेटर Patna के नए DEO के द्वारा प्रखंड शिक्षा पदाधिकारियों के लिए जारी कर दिया गया है, जिसके बाद से एकदम से हड़कंप मच गया है। जी हां दर्शकों, मैं आपको उस लेटर के बारे में बता दूं कि उसमें साफ तौर पे स्कूलों के निरीक्षण को लेकर के पूरी तरह से जिक्र किया गया है। साफ तौर पे लेटर के जरिए Patna के DEO ने कहा है कि स्कूलों के निरीक्षण को लेकर के लापरवाही सामने आई है। बता दें कि पिछले दिनों फरमान जारी किया गया था कि हर दिन स्कूलों का निरीक्षण किया जाएगा, बच्चे और शिक्षक समय पर स्कूल पहुंच रहे हैं या नहीं इसकी जांच की जाएगी, जिसको लेकर के Patna के नए DEO ने लेटर जारी कर दिया है और साफ तौर पे ये कह दिया है कि हर दिन स्कूलों का निरीक्षण प्रखंड शिक्षा पदाधिकारियों के द्वारा नहीं किया जा रहा है। लेटर में साफ तौर पे ये जिक्र किया गया है कि प्रत्येक दिन स्कूलों के निरीक्षण को लेकर के आदेश दिया गया था, लेकिन उसका पालन नहीं किया जा रहा है, जिसको लेकर साफ तौर पे आदेश दिया गया है कि जितने भी जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं वे सुबह साढ़े आठ बजे से नौ बजे तक स्कूल में पहुंच जाए और ये सुनिश्चित करें कि शिक्षक और बच्चे समय पर पहुंच रहे हैं या नहीं। तो वहीं अब टाइमिंग का जो मामला है एक बार फिर से सुर्खियों में छा गया है। दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि पिछले दिनों विधानसभा में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा स्कूलों के टाइमिंग को लेकर के जो घोषणा की गई थी, जो बातें कही गई थी, उसके उलट KK Pathak कर रहे थे। जी हां, साफ तौर पे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने स्कूलों की टाइमिंग 10 से 4 बताया था, लेकिन इसके बावजूद शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा स्कूलों की टाइमिंग को लेकर के आधिकारिक तौर पर जो लेटर है वो जारी नहीं किया गया था। हालांकि पिछले दिनों इस टाइमिंग को लेकर के, स्कूलों की टाइमिंग को लेकर के जमकर बवाल देखने के लिए मिला था। तो वहीं अब जब Patna के DEO के द्वारा लेटर जारी कर दिया गया है, साफ तौर पे ये आदेश दिया गया है कि साढ़े आठ बजे से लेकर के नौ बजे तक प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी स्कूल में अपने तमाम अधिकारियों के साथ पहुंचे और ये सुनिश्चित करें कि बच्चे और शिक्षक समय पर पहुंच रहे हैं या नहीं। तो वहीं अब इस लेटर को लेकर के एक बार फिर से जो टाइमिंग वाला लफड़ा है वो सामने आ गया है। वहीं अब देखने वाली बात होगी कि इसे लेकर के आगे क्या कुछ अपडेट सामने आते हैं, तो उन सारे खबरों से हम आपको अपडेट करते रहेंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए darsh news. अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर वीडियो Facebook माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।